हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी लोग? हो सभी लोग अच्छे होंगे। तो अगर आपके घर में एक छोटा सा ऊल पड़ा होगा तो आपको लग रहा होगा मैं इसके क्या करूँ, तो आइए ये वीडियो आप ही लोग के लिए, आइए चलिए देखते हैं क्या बनता है। तो सबसे पहले जैसे आपको पिक्चर में दिखाई दे रहा है, तो ऐसे सबसे पहले आप टिकिया बना लेंगे, एकदम फ्लैट टिकिया बना लेंगी। तो पहले पाँच चेन बनाएंगी, उसके बाद सोलह स्लिप स्टिच बनाएंगी, फिर पच्चीस स्लिप स्टिच बनाएंगी। ये एक पूरा हो जाएगा तीन लाइन। फिर उसके बाद इस फिर ऐसे ही गोला पाँच चेन का फिर बनाएंगी, फिर चौदह स्लिप स्टिच बनाएंगी, फिर उन्नीस स्लिप स्टिच बनाएंगी, फिर बाईस स्लिप स्टिच बनाएंगी, ऐसी करके ये एक और दूसरा बनाएंगी। तो इसका शेप जो बनेगा, तो जब ये बनाएंगी तो ये हम आप ऐसे कुछ हाफ अंडे के शेप में होना चाहिए। और इसका और वो जो पहले वाला टिकिया बनाई है और इसका, इन दोनों को जब एक के ऊपर रखेंगी, एक के ऊपर एक रखेंगी, तो दोनों का साइज़ सेम होना चाहिए। तो बनाते समय अब ये विशेष ध्यान रखेंगी कि दोनों को जब लास्ट देखेंगे, अगर ये पच्चीस स्टिच का लास्ट में हो गया है, पच्चीस स्लिप स्टिच का, तो वो भी पच्चीस स्लिप स्टिच होना चाहिए। दोनों एक से, जैसे हम पिक्चर में आपको दिखाएंगे, ये देखिए ये तो अभी ये बना है, उसके बाद ये देखिए एक के ऊपर एक हम रखें तो दोनों का साइज़ देखिए ये सेम हो गया। फिर आप इसको सुई की मदद से चाहे क्रोशिया की मदद से आप इसको क्या करेंगी, पूरा सिल लेंगी। ये देखिए जैसे मैं दिखा रही हूँ, एक के ऊपर एक रख के ऐसे सिल लेंगी। फिर इतना पोर्शन थोड़ा सा आप उसको छोड़े रहेंगी। ये आठ स्लिप स्टिच बनाने या दस स्लिप स्टिच स्लिप स्टिच बनाने के बराबर रखा होगा। ये डिपेंड करता है कि आप कितने बड़े साइज़ का बना रही हैं, तो ये उतना है, उसी हिसाब से इसको आपको रखना पड़ता है। इसकी गर्दन बनेगी तो इसका प्रोपोर्शन आपको खुद ध्यान रखना पड़ेगा कि हम स्लिप स्टिच दस फंदे का बनाएंगे कि आठ फंदे का बनाएंगे, तो उसी हिसाब का ये छोड़े रखना है। और इसी जो छोड़ा हुआ पोर्शन है, ये जो दिख रहा है होल, होल कहिए, छेद कहिए, जो भी कहिए, तो इसी में आप ये जो रुई रखी है उसमें पूरा डाल देंगी। उतना डालेंगी कि वो पूरा अच्छे से एडजस्ट हो जाए। फिर क्रोशिया की मदद से इसको अंदर अंदर डाल डाल के अच्छे से, जैसे मैं इसे पिक्चर में देखिए ऐसे डाल लेंगी, एक प्रॉपर प्यारा सा गोल टाइप बन जाएगा। तो उसके बाद क्या करेंगी, जो ये बाकी जो छोड़ा हुआ जगह था उसी में आप इसको गोल गोल करके स्लिप स्टिच बनाती रहेंगी और आप इसको पांच लाइन बनाएंगी। जब फिफ्थ रो बनाएंगी तो उसमें आप एक फन, इसमें एक ही होल में दो दो स्लिप स्टिच डालेंगी, ज़्यादा नहीं, एक आगे वाले में डालेंगी, एक उस वाले तरफ। आपको ध्यान देना है कि आपको कहाँ बढ़ाना है, तो चाहे बीच बीच में दोनों तरफ बढ़ा लीजिएगा, दो फंदा बीन लीजिएगा, बीच में बढ़ा लीजिएगा, उधर भी जब लास्ट में आने लगेंगे तो उधर भी सेम उसी सामने सामने होना चाहिए, उधर आप भी उसमें दो बढ़ा लीजिएगा। फिर छठवें स्लिप स्टिच, छठवें लाइन में आप इसको बंद कर दीजिएगा, तो कुछ इस तरह का बन जाएगा। देखिए दो, एक ही होल में दो बार डालने के लिए इसलिए कहीं हो कि थोड़ा सा ऊपर का थोड़ा सा फूला रहता है। कोई भी जानवर होते हैं तो ऊपर का पोर्शन थोड़ा सा फूला, स्पेशली अभी तो मैं ये टर्टल बना रही हूँ तो उसका थोड़ा ऐसे तो आपको बनाते समय थोड़ा ध्यान रखना पड़ेगा हाँ कहाँ कम होना चाहिए, कहाँ ज़्यादा है तो थोड़ा सा इसको ये बस हम एक आइडिया दे रहे हैं आप लोग को बनाने के लिए कि कैसे बनाना है। ये देखिए, फिर आप इसको पैर बनाइए, चाहे इसका पंख कहिए, जो भी कहिए तो ये पंद्रह चेन का हमने बनाया है। पंद्रह चेन का कर लिया है, पहले फिफ्टीन चेन बना लिया, फिर एक रो बना बना के दोनों को हमने बना बना के उतार लिया है। अब इसको देखिए, ऐसे देखिए, जैसे ये पिक्चर में रख है, उसी तरह आपको रख के इसी को ऊपर ऐसे सिलना है। देखिए, ये हमने ऐसे सिल लिया है। फिर देखिए, क्यूट सा टर्टल आपका तैयार है, कितना खूबसूरत लग रहा है। और ये आंखें जो मेरी थी, ये एक मैं बैंगल्स मेरा था, उसमें का ये निकल आया था सारा तो हम इसको रख लिए थे। तो याद आया जब इसको बना लिया, मैं इसकी आँख में क्या बनाए तो वही हम तोड़ तोड़ के दोनों तरफ़ इसकी आँख लगा दिए। देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है। तो मैं आप लोगों से भी ये कहना चाहूँगी, आप घर में कोई भी सामान रखा करें जल्दी फेंका मत करिए, ना कुछ ना कुछ तो बन के निकल ही आ जाता है। मैं जल्दी कोई चीज़ फेंकती नहीं हूँ, रखी रहती हूँ और दिमाग में कुछ चलता रहता है तो किसी न किसी दिन, किसी न किसी चीज़ में कुछ बनाने में काम आ जाता है। और देखिए फाइनल लुक ये है। हमने स्केच पेन से थोड़ा सा इसका ये वो वाइट कलर अच्छा नहीं लग रहा था, थोड़ा सा हम लगा दिए हैं और मार्कर से ये हमने थोड़ा सा बना दिए। आप चाहें तो उनकी मदद से भी इसको बना सकती हैं। कुछ लोग हैं बहुत क्रिएटिव होते हैं तो बहुत ऐसे का चाहेंगे तो ऐसे सुई धागा से इसको आप इस तरह शेप में बना, ऐसे डिज़ाइन बना सकती हैं, ये आपकी मर्ज़ी है। कोई ऐसे हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं, ये आप पे डिपेंड करता है। है ना प्यारा सा, कितना सुंदर सा बन के तैयार हो गया, आपके घर में डेकोरेशन के काम आएगा। और आप चाहें तो इसको की रिंग की तरह भी इस्तेमाल कर सकती हैं। तो कैसा लगा मेरे वीडियो, अच्छा लगे तो लाइक और सब्सक्राइब करिए। और बाय बाय, टेक केयर। फिर एक नए वीडियो में मिलेंगे आपसे, तब तक अपना ध्यान रखिए।